स्वागत है आपका। तो इतिहास के अंतर्गत खिलजी वंश से संबंधित महत्वपूर्ण और परीक्षा उपयोगी तथ्य 1290 से 1320 ईस्वी खिलजी वंश। फर्स्ट पॉइंट, गुलाम वंश के बाद वर्ष 1290 में खिलजी वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सही जवाब जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी। नेक्स्ट, रक्त और लौह की नीति को त्याग कर शासन के उत्तर नीति का अनुसरण करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? सही जवाब जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी। नेक्स्ट, वर्ष बारह सौ छियानवे में कड़ा मानिकपुर में जलालुद्दीन की हत्या किसने की थी? सही जवाब अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट, अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का क्या नाम था? सही जवाब अली गुरशस्प। नेक्स्ट, जलालुद्दीन के हत्या के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने अपना राज्याभिषेक कहाँ करवाया था? सही जवाब बलबन के लाल महल में। नेक्स्ट, सुल्तान बनने के बाद अलाउद्दीन ने प्रथम आक्रमण किस शासक पर किया? सही जवाब राय कर्ण, गुजरात के शासक पर। नेक्स्ट, वर्ष 1303 में अलाउद्दीन के द्वारा चित्तौड़ पर आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? सही जवाब राणा रतन सिंह। नेक्स्ट पॉइंट, अलाउद्दीन के दक्षिण अभियानों का सेनापति कौन था? सही जवाब मलिक काफूर। नेक्स्ट, मलिक काफूर द्वारा सर्वप्रथम दक्षिण भारतीय राज्य पर आक्रमण किया गया किसके? देवगिरी। सही जवाब। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत का वो कौन सा सुल्तान था जिसने नकद वेतन के साथ अस्थायी सेना का संगठन किया था? सही जवाब अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट पॉइंट, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा सेना में भ्रष्टाचार रोकने के लिए कौन सी योजना अपनाई गई? घोड़ों को दागने की प्रथा तथा हुलिया प्रथा। नेक्स्ट, चराई कर तथा गृह कर घरी चरी कर लगाने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? सही जवाब अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट पॉइंट, दिल्ली सल्तनत का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया? सही जवाब मुबारक शाह खिलजी। नेक्स्ट, घोड़े के नाल के आकार की मेहराब का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ किया गया? तो सही जवाब होगा अलाई दरवाजा दिल्ली में प्रयोग किया गया। और प्रश्नों पर चर्चा इसके नेक्स्ट वीडियो में।